बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
अब जानते हैं कि किस चीज से रुद्राभिषेक करने के क्या प्रभाव होते हैं, किस चीज से रुद्राभिषेक करना चाहिए। देखिए, घी की धारा से, गाय के दूध से बने हुए घी से अगर आप रुद्राभिषेक करते हैं तो संतान की प्राप्ति होती है, यानी वंश का विस्तार होता है। इक्षु रस से, इक्षु रस माने गन्ने के रस से अगर आप अभिषेक करते हैं तो इससे मनोकामनाएँ पूरी होती हैं, जीवन के जो दुर्योग हैं, कुंडली के जो दुर्योग हैं वो नष्ट हो जाते हैं। शक्कर मिले हुए दूध से अभिषेक करने से व्यक्ति विद्वान हो जाता है, लेकिन दूध गाय का होना चाहिए। शहद से अगर आप अभिषेक करते हैं तो पुराने से पुरानी बीमारियों से मुक्ति मिलती है, वो नष्ट हो जाती है। गाय के दूध से, बिना चीनी वाले गाय के दूध से अगर आप अभिषेक करते हैं तो इससे आरोग्य की, अच्छे स्वास्थ्य की प्राप्ति होती है। जल में शक्कर मिलाकर अभिषेक करने से संतान की प्राप्ति सरल हो जाती है। और शिवलिंग का भस्म से भी अभिषेक करते हैं और ऐसा मानते हैं कि भस्म से अभिषेक करने से व्यक्ति मुक्ति और मोक्ष प्राप्त कर लेता है। सरसों के तेल से भी भगवान शिव का अभिषेक होता है, लेकिन ये मारण प्रयोग है, ये सामान्य प्रयोग नहीं है, ये तंत्र का मारण प्रयोग है, सामान्यतः ये प्रयोग नहीं करना चाहिए। जब आप रुद्राभिषेक करते हैं तो आपके लिए जानना जरूरी है कि भगवान शिव का निवास कहाँ है। उनका निवास जब मंगलकारी होता है तभी रुद्राभिषेक करना अच्छा होता है। इसलिए आपको बताते हैं कि कब रुद्राभिषेक आप कर सकते हैं और कब रुद्राभिषेक करना फायदेमंद रहेगा। देखिए, रुद्राभिषेक के लिए भगवान शिव की उपस्थिति देखना अत्यंत आवश्यक है। बिना शिव जी का निवास देखे हुए कभी भी रुद्राभिषेक न करें। अगर गलत निवास पर रुद्राभिषेक किया तो इसके परिणाम खराब हो सकते हैं। और शिव जी का निवास देखना तभी आवश्यक है जब मनोकामना के लिए रुद्राभिषेक किया जा रहा है। अगर आपने केवल भक्ति के लिए रुद्राभिषेक करना है तो उसमें शिव जी का निवास देखने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर मनोकामना है कोई, उसको पूर्ण करने के लिए रुद्राभिषेक करना है तो शिव जी का निवास देखना जरूरी है। अब कब शिव जी का निवास मंगलकारी होता है, यानी कब रुद्राभिषेक कर सकते हैं? देखिए, हर महीने के शुक्ल पक्ष की द्वितीया, नवमी, कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा, अष्टमी और अमावस्या के दिन भगवान शिव माता गौरी के साथ रहते हैं, ये कल्याणकारी उनका वास है। कृष्ण पक्ष की चतुर्थी एकादशी को, शुक्ल पक्ष की पंचमी और द्वादशी को महादेव कैलाश पर रहते हैं, ये भी मंगलकारी निवास है। कृष्ण पक्ष की पंचमी और द्वादशी को, शुक्ल पक्ष की षष्ठी और त्रयोदशी को शिव जी नंदी पर सवार होकर संपूर्ण विश्व पर भ्रमण करते हैं, ये भी मंगलकारी है। इन तिथियों में भगवान शिव का निवास मंगलकारी होता है, जिसमें आप आसानी से रुद्राभिषेक कर सकते हैं। अब कब शिव जी का निवास अनिष्टकारी होता है, कब रुद्राभिषेक नहीं कर सकते? कृष्ण पक्ष की सप्तमी, चतुर्दशी, शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा, अष्टमी और पूर्णिमा में भगवान शिव स्मशान में समाधि में रहते हैं, आप रुद्राभिषेक नहीं कर सकते। कृष्ण पक्ष की द्वितीया, नवमी, शुक्ल पक्ष की तृतीया और दशमी महादेव देवताओं की सभा में उनकी समस्याएँ सुनते हैं, आप इन तिथियों को रुद्राभिषेक नहीं कर सकते। कृष्ण पक्ष की तृतीया, दशमी, शुक्ल पक्ष की चतुर्थी और एकादशी को भगवान नटराज क्रीड़ारत रहते हैं, इसमें भी रुद्राभिषेक नहीं कर सकते। कृष्ण पक्ष की षष्ठी, त्रयोदशी, शुक्ल पक्ष की सप्तमी और चतुर्दशी को भगवान शिव भोजन करते हैं, इन तिथियों में भी रुद्राभिषेक नहीं कर सकते। लेकिन एक बात जाने रहिए, अगर कामना से रुद्राभिषेक करना है तब आपको तिथियों को देखना होगा। अगर आप केवल भक्ति के लिए रुद्राभिषेक करना चाहते हैं, केवल भगवान शिव की कृपा के लिए रुद्राभिषेक करना चाहते हैं, तो उसमें तिथियों का विचार करने की आवश्यकता नहीं है। अब आपको फिर से बताते हैं कि कब तिथियों का विचार नहीं किया जाना चाहिए, कब आप बिना तिथि को सोचे समझे भी रुद्राभिषेक कर सकते हैं। महीने में शिवरात्रि आती है, शिवरात्रि पर बिना तिथि का विचार किए हुए रुद्राभिषेक कर सकते हैं। प्रदोष पर बिना तिथि का विचार किए हुए रुद्राभिषेक कर सकते हैं। सावन के सोमवार को बिना तिथि का विचार किए हुए रुद्राभिषेक कर सकते हैं। किसी भगवान शिव के सिद्ध पीठ पर या ज्योतिर्लिंग के क्षेत्र में शिव के निवास का विचार करने की आवश्यकता नहीं होती।
ये जगह जो है, ये तमाम जगह और स्थान और समय हमेशा मंगलकारी होता है। यहां पर आपको तिथियों का, निवास का विचार करने की जरूरत नहीं है। जैसे अभी सावन का महीना चल रहा है, सावन में सोमवार बाकी हैं, तो सावन में दो सोमवार बाकी हैं, आप इन सोमवार को आंख मूंद करके रुद्राभिषेक कर सकते हैं। उसके अलावा किसी ज्योतिर्लिंग पे जाते हैं या भगवान शिव के ऐसे मंदिर में जाते हैं जो सिद्ध पीठ हो, जिसकी बड़ी मान्यता हो, तो वहां पे आप कभी भी रुद्राभिषेक कर सकते हैं। उसके लिए किसी नियम का पालन करने की आवश्यकता नहीं है।